आज हम बनाएंगे भर्वा मिर्ची तो इसके लिए सबसे पहले आप खरी मिर्ची को अच्छे से धोकर बीच से स्लिट करके रख लीजिए अब हम इसकी फिलिंग तियार करेंगे फिलिंग बनाने के लिए हम एक पैन में ओईल करम करेंगे उसमें एट करेंगे बेशन, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी और इनको अच्छे से मिलाकर कुछ देर के लिए अब हम इसे रोस्ट करेंगे चार पाच मिनिट रोस्ट करने के बाद आप इसमें एड करिए सॉल्ट, भुने जीरे का पाउडर, सौफ का पाउडर, गरम मसाला और अच्छे से मिक्स करके आप इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए तयार की हुई फिलिंग से आप सारी मिर्च के स्टफिंग कर लीजिए और अब हम इसे ओयल में कुछ देर के लिए फ्राइ करेंगे तो एक पैन में ओयल गरम कीजिए और इन सारी मिर्चों को एके करके उसमें रखे और कुछ देर के लिए चारो साइट से ब्राउन होने तक पका लीजिए। पास साथ मिनिट पकाने के बाद आपकी भरवा मिर्ची बन के त्यार हो जाएगी। थैंक्स वर वाचिंग। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को तुगेट बेस्ट होम रेमिडीज और फूड रेसिपी। सुन आने नेक्स वीडियों।